नमस्कार दोस्तों, आज के इस UPSC terminology सीरीज में हम एक टर्म सीखेंगे Wheat Blast. Wheat Blast क्या है, तो इसको सीखने से पहले पहले एक इसका MCQ सॉल्व करते हैं। ये आपके सामने क्वेश्चन है, Wheat Blast का निम्नलिखित में से किससे संबंध है? पहला है सरकार द्वारा ज़रूरत से ज़्यादा गेहूं का अधिग्रहण करना, दूसरा है गेहूं की फसल का एक प्रकार का रोग है ये, और तीसरा गेहूं के उत्पादन में हुई अचानक वृद्धि को संदर्भित करता है, और चौथा है रूस द्वारा यूक्रेन के गेहूं उत्पादक क्षेत्रों पर बमबारी करना। तो Wheat Blast ये इंपॉर्टेंट टर्म एक हो जाता है और इसे किसी भी प्रकार का MCQ UPSC बना भी सकता है। तो आप इसको सॉल्व करिए और अपना आंसर बताइए कि कितने लोगों का आंसर सही हो रहा है। हम इसको डिस्कस करते हैं Wheat Blast क्या है। Wheat Blast यह गेहूं की फसल के लिए एक प्रकार की महामारी है जो कि कवक के द्वारा फैलती है। कवक का नाम क्या है? Magnaporthe oryzae pathotype triticum. Magnaporthe oryzae Magnaporthe oryzae pathotype triticum ये कवक का नाम है। इसको MOT भी बोलते हैं। मैग्नापोर्थे ओरिजे पैथोटाइप ट्रिटिकम ये कवक है जिसके द्वारा ये गेहूं की फसल में महामारी फैलती है। और ये सिर्फ गेहूं की फसल को नहीं, ये गेहूं और चावल ये दोनों फसलों को ही प्रभावित करता है। गेहूं और चावल दोनों को प्रभावित करता है। और मुख्य रूप से किन क्षेत्रों में ये महामारी महामारी फैलती है? उष्ण और उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में ये महामारी फैलती है। उष्ण और उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में मैग्नापोर्थे ओरिजे पैथोटाइप ट्रिटिकम नामक कवक एक्टिव रहता है और इसी कवक के द्वारा ये महामारी फैलती है, जिसे हम कहते हैं Wheat Blast. तो Wheat Blast क्या है? ये एक प्रकार का रोग है, एक प्रकार का कवक जनित रोग है। कवक जनित रोग है। किसका रोग है? ये गेहूं की फसल और चावल की फसल, ये दोनों को प्रभावित करता है। कैसे प्रभावित करता है? यह संक्रमित बीजों के द्वारा, मतलब ये फैलता कैसे है Wheat Blast रोग फैलता कैसे है? संक्रमित बीजों के द्वारा, फसल अवशेषों के द्वारा, यानी कि जो फसल बचे हुए हैं सड़े गले फसल उनके द्वारा भी होता है, और हवा द्वारा भी ये फैल सकता है। तो ये याद रखिएगा, ये Wheat Blast महामारी हवा के द्वारा भी फैल सकती है। ये कोरोना जैसा ही है, संक्रमित बीजों के द्वारा, फसल के अवशेषों द्वारा और हवा द्वारा भी ये फैलता है। तो हमारा राइट आंसर क्या हो गया? हमारा राइट आंसर हो गया गेहूं की फसल का एक प्रकार का रोग है, इसके द्वारा गेहूं की फसल में महामारी फैल जाती है। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन बी, Wheat Blast गेहूं की फसल का एक प्रकार का रोग है।